हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल हिंदी कानूनी जानकारी में। आज हम बात करेंगे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 सी के बारे में, 243 ग के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड पिछला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहां पर क्लिक करें, यहां से आपको भारतीय संविधान का पिछला वीडियो मिल जाएगा। हम बात करते हैं भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 सी के बारे में। ये कहता है पंचायतों का गठन। अब पंचायतों के गठन के बारे में हमने पहले पढ़ ही लिया था, लेकिन इस यहाँ पर और थोड़ा सा विस्तार से बता दिया गया है कि पंचायतों का गठन किस प्रकार से किया जाएगा। वैसे आपको मालूम ही है कि पंचायतों का गठन त्रिस्तरीय चुनाव होते हैं। त्रिस्तरीय मतलब कि तीन स्तर होते हैं प-, चुनाव के, जिला स्तर, मध्यवर्ती स्तर और ग्राम स्तर। इन तीनों स्तरों पे चुनाव किस प्रकार से होंगे, आ, प्र-, चुनाव प्रत्यक्ष होंगे या अप्रत्यक्ष होंगे, अध्यक्ष किस प्रकार से चुना जाएगा, उनके क्या दाय-, किस प्रकार से क्या होगा, इसके बारे में यहाँ पर पंचायतों के गठन के बारे में बताया गया। तो इसमें बताया, पहला पॉइंट इसमें बताया है कि इस भाग के उपबंध, इस भाग के उपबंधों के अधीन रहते हुए किसी राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा पंचायतों की संरचना की बाबत उपबंध कर सकेगा। यानी कि पंचायतों का गठन यदि किया जाना है, पंचायतों का यदि चुनाव किया जाना है, तो उस राज्य का विधानमंडल यानी कि उस राज्य की विधानसभा इस बात का निर्णय करेगी कि पंचायतों का गठन किया जाए या पंचायत स्तर पर चुनाव करवाए जाएं। तो ये निर्णय कौन लेगा? ये वहाँ का विधानमंडल जो उस राज्य का है, यानी कि उस राज्य का की विधानसभा, विधान परिषद और राज्यपाल, इन तीनों से मिलकर के जो विधानमंडल बना है वो निर्णय लेगा। परंतु किसी भी स्तर पर, तीन स्तर होते हैं ना, तो परंतु किसी भी स्तर पर पंचायत के प्रादेशिक क्षेत्र की जनसंख्या का ऐसी पंचायत में निर्वाचन भरे, निर्वाचन द्वारा भरे जाने वाले स्थानों की संख्या से अनुपात समस्त राज्य में यथासाध्य एक ही होगा। यानी कि जितनी भी जनसंख्या है, जनसंख्या का लगभग लगभग ऐसा डिवाइडेशन होगा कि प्रत्येक पंचायत के हिसाब से, अ, जो है जनसंख्या बराबर बराबर रहे उसमें, इस प्रकार से उसमें बराबर कर दिया जाएगा। पॉइंट नंबर दो कहता है कि प-, किसी पंचायत के सभी स्थान, पंचायत के सभी स्थान बताए गए हैं, तो किसी पंचायत के सभी स्थान पंचायत क्षेत्र के प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने गए व्यक्तियों से भरे जाएंगे। यानी कि ग्राम सभा में जितने भी मेंबर हैं जिनका वोटर लिस्ट में नाम है वो सारे के सारे वोट देंगे और प्रत्यक्ष रूप से उनका निर्वाचन किया जाएगा, है ना। पंचायत के सभी स्थान जो है प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा भरे जाएंगे और इस प्रयोजन के लिए प्रत्येक पंचायत क्षेत्र को प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्रों में ऐसी रीति से विभाजित किया जाएगा कि प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र की जनसंख्या का उसको आवंटित स्थानों की संख्या के अनुपात समस्त पंचायत क्षेत्रों में यथासाध्य एक ही हो। यानी कि फिर वाली, फिर वही वाली बात यहाँ पर बता दी गई कि जनसंख्या जो है वो उसका डिवाइडेशन इस प्रकार से किया जाएगा कि वहाँ सभी जनसंख्या एक, एक ही प्रकार की हो, इस प्रकार से उसका डिवाइड, इसका डिवाइडेशन किया जाएगा। किसी राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा, किसी राज्य का विधानमंडल, विधानमंडल के बारे में मैंने आपको बताया ना, विधानमंडल में मैंने आपको बताया कि एक तो विधान परिषद है, एक विधानसभा है और राज्यपाल, इन तीनों से मिलकर के बनती है विधानमंडल। किसी किसी राज्य में जो है वो विधान परिषद नहीं होती है, तो वहाँ जो विधानसभा है और विधानसभा साथ में राज्यपाल, इन दोनों से मिलकर के विधानमंडल बन जाता है। तो किसी राज्य का विधानमंडल विधि द्वारा यानी कानून के द्वारा ग्राम स्तर पर पंचायतों के अध्यक्षों, पंचायतों के अध्यक्षों का मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों में से में या ऐसे किसी राज्य की दशा में जहां मध्यवर्ती स्तर की पंचायतें नहीं हैं, जिला स्तर पर पंचायतों में क्या कर सकेगा, अपना प्रतिनिधित्व करने का जो है उपबंध कर सकेगा। कौन? विधानमंडल। और पॉइंट नंबर एक में हुआ ये, तो पॉइंट नंबर तीन का एक, पॉइंट नंबर तीन का दो क्या कहता है, ये कहता है कि मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों के अध्यक्ष का जिला स्तर पर पंचायतों में जो है प्रतिनिधित्व करने के लिए उपबंध कर सकेगा। पॉइंट नंबर का कहता है कि लोकसभा के ऐसे सदस्यों का और राज्य की विधानसभा के ऐसे सदस्यों का जो उन निर्वाचन क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करते हैं जिनमें ग्राम स्तर से भिन्न स्तर का कोई पंचायत क्षेत्र पूर्णतः या भागतः समाविष्ट है, ऐसी पंचायतों में जो है प्रतिनिधित्व करने के लिए उपबंध कर सकेगा। कौन? विधानमंडल। पॉइंट नंबर घ यानी कि तीसरे का चौथा क्या कहता है कि राज्यसभा के सदस्यों का और राज्य के विधान परिषद के सदस्यों का जहां वे जहां वे अब इसमें दो पॉइंट दे दिए गए क्या कि मध्यवर्ती स्तर पर किसी पंचायत क्षेत्र के भीतर निर्वाचक के रूप में रजिस्ट्रीकृत है, मध्यवर्ती स्तर पर पंचायतों में प्रतिनिधित्व करने का उपबंध कर सकेगा, और जिला स्तर पर किसी पंचायत के क्षेत्र के भीतर निर्वाचक के रूप में रजिस्ट्रीकृत है जो जिला स्तर पर पंचायतों में प्रतिनिधित्व करने के लिए उपबंध कर सकेगा। ये वाली बात भी यहाँ पर लिख दी गई, यानी कि यहाँ पर जो है लोकसभा के सदस्य, राज्यसभा के सदस्य जो है, राज्यसभा के नहीं विधान मंडल के जो सदस्य हैं वो चाहें तो इसमें प्रतिनिधित्व कर सकते हैं। यदि लोकसभा का सदस्य कौन होगा, जो सांसद वगैरह हैं वो होंगे। अब सांसद क्या कि वहाँ की जो उसके क्षेत्र में जितनी भी जो है जितनी भी ग्राम पंचायत की सभाएं आ रही, मतलब कि पंचायतों के गठन में जो त्रिस्तरीय हैं, जिला स्तर, मध्यवर्ती स्तर और ग्राम स्तर, इन तीनों में जो है वो सांसद जो है वो अपना प्रतिनिधित्व कर सकता है। इस प्रकार से यहाँ पर बताया गया। पॉइंट नंबर चार बताता है कि किसी पंचायत के अध्यक्ष और किसी पंचायत के ऐसे अन्य सदस्यों का चाहे वे पंचायत क्षेत्र में प्रादेशिक निर्वाचन क्षेत्र से प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा चुने गए हों या नहीं, पंचायतों के अधिवेशनों में मत देने का अधिकार होगा। यानी पंचायत के जो भी अध्यक्ष होंगे उनको जो है पंचायत के अधिवेशन में वोट डालने का पावर होगा उनको। पॉइंट नंबर पाँच का क्या कहता है कि ग्राम स्तर पर किसी पंचायत के अध्यक्ष का निर्वाचन ऐसी रीति से जो राज्य के विधानमंडल द्वारा विधि द्वारा उपबंधित की जाए किया जाएगा। कहाँ पर? ग्राम स्तर पर अध्यक्ष का। और मध्यवर्ती स्तर पर या जिला स्तर पर किसी पंचायत के अध्यक्ष का निर्वाचन उसके निर्वाचित सदस्यों के द्वारा अपने में से किया जाएगा। यानी जनपद पंचायत के या फिर जिला पंचायत के चुनाव होंगे, उनमें सारे सदस्य बन जाएंगे और उन सदस्यों में से एक व्यक्ति को जो है अध्यक्ष बनाया जाएगा और वो भी वोट डाल करके उनको अध्यक्ष बनाया जा सकता है। तो ये इसमें लिखा हुआ है कि जिला स्तर पर या मध्यवर्ती स्तर पर अध्यक्षों का निर्वाचन जो है उसके निर्वाचन सदस्यों द्वारा अपने में से एक किया जाएगा। तो इस प्रकार से हमने अध्ययन किया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 243 सी के बारे में। यदि आप भारतीय संविधान से रिलेटेड अगला वीडियो देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्लिक करें, यहाँ से आपको भारतीय संविधान का अगला वीडियो भी मिलेगा। सीआरपीसी, आईपीसी और भारतीय संविधान के संपूर्ण वीडियो भी यहीं से आपको मिल जाएंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो यदि आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन प्रेस कर दें ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।